नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। और फाइनली एक बड़ा आईपीओ जिसका मार्केट में बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं एक वायरल था ये आईपीओ काफ़ी ज़्यादा, जो कि ज़ोमैटो का आईपीओ था और काफ़ी लोगों ने इसको सब्सक्राइब का करने के लिए बोला गया था। इवन सीएनबीसी आवाज़, जी बिजनेस, इवन अदर ब्रोकर्स ने सबने इसको सब्सक्राइब करने के लिए बोला गया था। तो हमने भी अपनी किस्मत आज-, आजमाई थी, बहुत सारे अकाउंट से allotment लगाया था, कह सकते हैं आईपीओ हमने लगाया था, बट allotment मिला वो भी कह सकते हैं। आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस्मत किसकी खुलती है, उसको कह सकते हैं जिसकी किस्मत होती है उसी को ही मिलता है। तो हम इसमें बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में कि हमें कितना इस पर्टिकुलर आईपीओ से Profit मिला है। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि ये बेसिकली वीडियो कोई ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो नहीं है, बट Profit देखने का शौक़ सबको होता है। तो जाहिर सी बात है कि आईपीओ में किस्मत होना बहुत ही कह सकते हैं एक रेयर बात होती है आईपीओ मिलना। बड़े से बड़े आईपीओ मैंने अप्लाई किए और लिटरली बताऊँ एंटायर कैरियर ऑफ हमारे लाइफ सिर्फ मेरे को दो आईपीओ ऐसे मिले जिसमें मेरे को लिस्टिंग गेन बहुत अच्छा मिला। एक था डॉक्टर लाल पैथ लैब का और एक था उज्जीवन फाइनेंशियल का, जिसमें मेरे को बहुत ही अच्छे लिस्टिंग गेन मिले थे, ऑलमोस्ट चालीस परसेंट से ज़्यादा का। उसके बाद इतने सारे आईपीओ आए, डबल पे लिस्ट हो गए, कोई ट्रिपल पे लिस्ट हो गया। आईआरसीटीसी का देखा आपने आईपीओ एक बहुत ही ज़बरदस्त सक्सेसफुल आईपीओ रहा। इवन यहाँ पे हैप्पीएस्ट माइंड, मतलब कह सकते हैं एक अनगिनत आईपीओ आए, लेकिन हमें कभी भी नहीं मिला। तो ये कहानी इस पर्टिकुलर आईपीओ की भी है। मेरे अकाउंट में ये आईपीओ बिल्कुल नहीं मिला। मैंने ये आईपीओ अपने ब्रदर के अकाउंट से अप्लाई किया, फादर के किया, अपने किया, वाइफ के किया, मदर्स, इवन फ्रेंड्स तक के आईपीओ मैंने अप्लाई किए थे, उनके अकाउंट से अप्लाई किए कि शायद मिल जाए। तो फाइनली कह सकते हैं एक छोटी सी किस्मत मेरी वाइफ की जागी और उसके अकाउंट पे एक लॉट मिल गया था। तो उस एक लॉट का Profit मैं आपको शो करूँगा, कितने परसेंट का रिटर्न कमाया, रखा है या नहीं रखा है, और अगर नहीं रखा है, बेच दिया है तो क्या रीज़न था बेचने का, ये सब मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं, बढ़ते हैं इस वीडियो को आगे, तो देखते हैं कि कितने रिटर्न मिले। देखो फाइनली मैं आ गया हूँ यहाँ पे ये ज़ेरोधा के डैशबोर्ड को, जो कि ज़्यादातर लोग जानते हैं कि इस पर्टिकुलर, अ, वीडियो, अ, जो काइट का सॉफ्टवेयर है, मैं बेसिकली इसको वीडियो बनाने के लिए यूज़ करता हूँ। इसमें कोई ट्रेडिंग वगैरह नहीं करता, क्योंकि जो ज़ेरोधा के थोड़े बहुत जो चार्जेस हैं वो ज़्यादा हैं और भी ब्रोकर्स इससे सस्ते में काम कराते हैं। तो ट्रेडर्स के लिए जहाँ पे भी कॉस्ट कटिंग हो सकती है वो करने की कोशिश यहाँ पे मैं करता हूँ। बट मैंने आईपीओ अप्लाई किया था तो आईपीओ उसके अंदर मिल गया था और उसके Profit के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखो होल्डिंग में चलते हैं। यहाँ पे देखो होल्डिंग में आपको एक शेयर बर्गर किंग का दिखाई दे रहा है, ये गलती से रह गया था। ये बेसिकली मैंने आईपीओ के टाइम पे बाई किया था और फिर मैंने इसको बेच दिया था। ये एक शेयर गलती से रह गया था तो इसलिए ये गलती से ही पड़ा हुआ है अभी भी, इसको मैंने बेचा नहीं है। तो आप जोमेटो पे फोकस करो। जोमेटो है यहाँ पे आप देख सकते हो एवरेज कॉस्ट है, क्वांटिटी यहाँ पे ज़ीरो दिखा रहा है आपको, क्योंकि मैंने लिस्टिंग गेन लेके इसको निकाल दिया है, ठीक है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस इसका वन ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ है और आपको नेट चेंज दिख रहा होगा sixty five point seven nine का, ठीक है। बट पोजीशन में चलते हैं तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा माइनस वन पॉइंट फाइव सिक्स का। तो टोटल अराउंड सिक्सटी सेवन परसेंट के रिटर्न मैंने इस पर्टिकुलर आईपीओ से बुक किए हैं, जो कि अराउंड अगर बात करें तो एक लॉट का जो प्राइस था वो करीब चौदह हज़ार आठ सौ बीस रुपये था और चौदह हज़ार आठ सौ बीस पे अगर सिक्सटी सेवन परसेंट के गेन ऐड करते हैं तो अराउंड दस हज़ार एक सौ सत्ताईस, एक सौ चालीस रुपये के आसपास फिगर आता है। ये सारी कैलकुलेशन मैंने पहले से ही कर ली है ताकि वीडियो छोटा ही बने, ज़्यादा कैलकुलेशन करने का कोई मतलब नहीं है। बहुत सारे लोगों को आईपीओ अलॉट हुआ होगा, उनको Profit भी मिला होगा, जिनको नहीं मिला है तो वो अच्छे आईपीओ को अप्लाई करते रहें। यहाँ पे मैं जो डिस्कस करने वाला हूँ वो इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि आईपीओ तो मिला, ठीक है, आईपीओ मिला, मैंने यहाँ पे Profit बुक कर लिया है। Profit बुक करने का जो सबसे बड़ा रीज़न है वो यही है कि यहाँ पे जो मैंने पास्ट परफॉर्मेंस बर्गर किंग की देखी थी अगर आईपीओ के बाद, तो यहाँ पे वो क्लियरली इसमें भी दिखाई दे सकती है। आप देख सकते हो यहाँ पे बर्गर किंग में क्या हुआ था कि अगर हम बर्गर किंग के चार्ट को थोड़ा सा स्टडी करते हैं तो बर्गर किंग में भी आपको ये एक फ़्लो दिखाई दिया था। फ्लो के बाद एक Profit बुकिंग दिखी, फिर साइडवेज दिखा और फिर ये अब दोबारा से अप ट्रेंड में जा रहा है, ठीक है ना। तो मैं यही चीज़ कंफर्म करना चाह रहा था कि बेसिकली आईपीओ लिस्ट होने के बाद कैसा रिएक्ट करता है। अगर देखो सिंपल सी चीज़ है, अगर मार्केट ऊपर से Profit बुकिंग दिखाएगा तो जाहिर सी बात है स्टॉक थोड़ा सा नीचे भी जाएगा, ठीक है ना। तो मैं यही चीज़ देखना चाह रहा हूँ कि आईपीओ में बेसिकली जोमेटो के आईपीओ का आगे आने वाले चार से पाँच दिन कैसे रहते हैं। अगर ये एक दोबारा से रनअप दिखाता है तो मैं फ़िलहाल थोड़ा सा दूर रहूँगा। हाँ, नो डाउट मेरे को थोड़ा सा दुख तो होगा कि मैंने जल्दी Profit बुक कर लिया है, लेकिन मैं हैप्पी हूँ जो Profit मेरे को मिला है, क्योंकि इतनी बड़ी क्वांटिटी नहीं है वो कि जिसको मैं ये सोचूं कि यार मेरे को बहुत बड़ा Profit मिल सकता था या ये चीज़ जो मिला डेफिनेटली अच्छा ही मिला है। आपका पैसा ऑलमोस्ट चार पाँच दिन में मोर देन फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न बना रहा है, बट फिर भी एक न्यू कंपनी को होल्ड करना थोड़ा सा एक कह सकते हैं एक, एक अच्छा डिसीज़न होता है आगे आने वाले दिनों के लिए। बट फ़िलहाल मैंने Profit बुक कर लिया है क्योंकि जाहिर सी बात है ये मेरी वाइफ का अकाउंट है, आप इसमें देख रहे हो कोई भी होल्डिंग्स वगैरह कुछ भी नहीं है, नथिंग कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये ऑपरेटिव ही अकाउंट नहीं है। तो जाहिर सी बात है कि अगर मेरे को यहाँ से Profit बुक करके सिंपल सी चीज़ है कैपिटल को रिलीज़ करना है और इस कैपिटल को फाइनली अपने जो मेन पोर्टफोलियो अकाउंट है उसमें जाके इंगेज करना है और इस जोमेटो के आईपीओ को according to the market reaction कैसा आता है अगले पाँच छः दिन के बाद दोबारा से मैं इसको बाय कर लूँगा और उसको फिर हम लॉन्ग टर्म के लिए वन ईयर टू इयर्स के हिसाब से सोच सकते हैं रखने के लिए। बट फ़िलहाल मैंने Profit बुक कर लिया सिर्फ ये सोच के कि कंपनी बेसिकली है तो लॉस मेकिंग, और जो मेन कंपनी को जो ग्रोथ मिली है वो पिछले दो साल में ही मिली है, क्योंकि जिस तरीके से लॉकडाउन्स रहे कंटिन्यूसली, हमारी जो इकनॉमी थी उसके अंदर रिस्ट्रिक्शंस रहे थे ओपनली मार्केट में जाने के, रेस्टोरेंट खोलने के और बाहर जाके खाना खाने के लिए, तो ज़्यादातर लोगों ने घरों पे ही ऑर्डर किया है, इसलिए कंपनी को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। तो आगे ये चीज़ कंटिन्यू नहीं रहेगी, लॉकडाउन हमेशा नहीं रहेंगे, तो लोग क्या है कि जाहिर सी बात है जोमेटो से ना मंगा के बाहर खाना भी पसंद करेंगे, तो उस चीज़ का कंपनी पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है वो चीज़ भी देखने को ज़रूरी है। बट फ़िलहाल जो अमाउंट था वो था Profit का दस हज़ार एक सौ चालीस रुपये, बुक कर लिया गया है और मोस्ट प्रॉब्ली एक दो दिन में वो अमाउंट आ जाएगा। अभी अगर मैं फ़ंड की बात करूँ, यहाँ पे देखो, अभी यहाँ पे डिलीवरी मार्जिन ये ब्लॉक है, जैसे ही ये ऐड ऑन हो जाएगा तो हम इस फ़ंड को रिलीज़ करा लेंगे, मतलब विड्रॉल कर लेंगे और अपने प्राइमरी होल्डिंग अकाउंट में इस पैसे को डाल के और हम जोमेटो की दोबारा से बाइंग कर लेंगे। एक कह सकते हैं एक साल या दो साल के होराइजन की के व्यू पे। ऐसा नहीं है कोई शॉर्ट टर्म का होराइजन नहीं है कि आप सोचो कि मैंने बोल दिया ख़रीद लो तो आपने ख़रीद लिया, मैंने बोला बेच दो तो बेच दिया, नहीं, एटलीस्ट आप यहाँ पे इसको एक साल दो साल के लिए आप रख सकते हो। सेम चीज़ बर्गर किंग था, बर्गर किंग में जब यहाँ पे मैंने बेसिकली ये जो डिप आई थी इस डिप पे मैंने बाई किया था और इस डिप पे निकाल दिया था, उसके बाद कंटिन्यूसली स्टॉक गिरा और फिर साइडवेज होके ये जो ब्रेकआउट आया है, ये इस ब्रेकआउट पे मैंने कुछ दोबारा से ख़रीदा है, ये आप देख सकते हो। ये ब्रेकआउट जो आया है इस पे मैंने दोबारा से ख़रीदा है, इसका जो स्टॉप लॉस है वो करीब 150 का है और ये अपसाइड का मूव दिखा सकता है क्योंकि एक कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक दोबारा से मूव करना स्टार्ट किया है। तो बर्गर किंग अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डेढ़ सौ के स्टॉप लॉस से आप बाय कर सकते हो। और जोमेटो के आईपीओ को आप देखो दो तीन दिन किस तरीके का रिस्पॉन्स रहता है, क्या फर्दर बाइंग आती है या Profit बुकिंग आती है। अगर ये आज के हाई को निकालता है तो वेल एंड गुड है, आज के हाई को निकालता है तो अनदर ये 20 से 30 परसेंट का मूवमेंट दे सकता है एक दो ट्रेडिंग सेशन के अंदर। तो यही चीज़ पे आपको फोकस करना है, क्योंकि देखो स्टॉक का अगर पूरे दिन का रिस्पॉन्स देखा जाए तो एक रिस्पॉन्स ने इसने फर्स्ट अटैम्प्ट में एक कह सकते हो एक पैनिक बाइंग आई, उसके बाद इसने ऊपर जाने की कोशिश नहीं करी। तो यही सबसे बड़ा रीज़न था इस स्टॉक को मेरे को निकालने का, Profit बुकिंग करने का, कि अगर इसमें और पोटेंशियल होता तो ये कहीं ना कहीं ऊपर जाने की कोशिश करता, तो वो पोटेंशियल दिखा नहीं, इसलिए Profit बुक यहाँ पे कर लिया है। तो फाइनली आपको यहाँ पे पता चल गया है कि कितना Profit मिला है, दस हज़ार एक सौ चालीस रुपये का। तो जिन लोगों को आईपीओ मिला उनको डेफिनेटली मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि अब ipo listing का जो टाइम पीरियड है वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो गया है। चार से पाँच दिन में आपका पैसा आपको एक कह सकते हैं पूरा कंप्लीट होकर रिलीज़ होता हुआ दिखाई देता है। हो सकता है आपको गेन मिले और हो सकता है आपकी जो कैपिटल है वो सिर्फ उतनी की उतनी ही रिलीज़ हो जाए जितनी आपने अप्लाई करी थी। और लॉस के चांसेस फ़िलहाल ऐसे आईपीओ कम हैं जिनमें लॉसेस हुए हैं, ज़्यादातर आईपीओ में एक अच्छा गेन ही लोगों को मिला है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आगे आने वाले दिनों में और भी वीडियो आपको देता रहूँगा।